एक सो बतीस कॉण्ड दोस्तों मारे देश की अबादी है और उस एक सो बतीस कॉण्ड देश की अबादी में आप उठा के देख लीजिए Network Marketing से सिब 2 करोन लोग के आसपास connected है और मज़े की बात कि उन 2 करोन लोगों में से मात्र connected है यही बात किया जाए और फिल्ड में, और फिल्ड इंदेसेंस में राग क्या मतलब है? एक करोण 32 लाग, और एक करोण 32 लाग के दिए आधा निकाला जाए, तो होता है कितना 64 लाग लगभग, और आप इमेजिन करना कि इंडिया कंदर में 56 लाग लोग सिर्फ और सिर्फ यूजर है नेटवर्क मार्केटिंग का, इसका एक ही मतलब होता है कि आज पूरे हिंदू में fail हो जाते हैं, जब हम जाते हैं किसी नए आदमी से बात करने के लिए, तो हर आदमी सिर्फ एक बात करता है कि बिजनस फ्रॉड है, बेकार है, काम का नहीं है, यानि आप जड़ा देखना कि majority जो पीपल है दुनिया के अंदर में, वो सभी लोगों का यही मानना है कि network marketing marketing एक बेकार बिजनस है, फ्रॉड का बिजनस है, now question is that, क्या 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 रियल्टी में ऐसा है, आज कहीं कि करोना के lockdown के विए से दोस्तों आज आप घर में बैठे वे हो, कितने लोग की job जाने वाली है, कितने लोग की साथ समस्याएं आने वाली है, तो क्यों नहीं अपना ए IT फिल्ड में हूँ, और आज इदी बात किया जाए, तो network marketing में, मैं एक्टू हूँ इस company में, पिछले 19 महीने के अंदर, दोस्तों, मेरे team में, इसमें कम लगबग 40 लोग के आज पास की income, 6 figure में है, network marketing के थूँ, और 19 महीने में, और लगबग 10, 7 figure के उपर इदी बात किया ज है, तो मैं आपको बोलूँगा, तो क्वेश्ट करूँगा कि ध्यान से आज की इस presentation को जरूर देखना, doesn't matter, आप करो, चाहे मत करो, आप नहीं करोगे, तो भी आपका कुछ नहीं जाएगा, और यदि आप कर लोगे, और नहीं कर पाए, तो भी कुछ नहीं जाएगा, दोस सारी ऐसी आपको दोस्तों knowledge बढ़ने वाली है, जो मेरी guarantee है कि हिंदुस्तान में सायद ही कोई आपको सिखा पाए, मैं इसलिए बोलाँ सायद सिखा पाए, सिखाने वाले दोस्तों तो बहुत लोग मिलेंगे, लेकिन दिक्कत कहां पर आती है, कि लोग सिखा तो दें, लेक इसलिए आपको अच्छा लगता है, तो आगे मिल के continue करेंगे, so let's see, दोस्तों, हम बोलते हैं कि network marketing करें या न करें, यह मुद्दा बहुत बात की है, उसके पहले दोस्तों एक मुद्दा सुरू होता है, और मुद्दा दोस्तों क्या बोलते हैं, कि आखिरकार हर ब्यक्ति, चाए मैं हूँ, चाए आप हो, चाए दुनिया का कोई भी इनसान हो, आज जिन्दगी में क्या चाता है, पैसा बनाना, तो सवाल ये पैदा होता है, how to make money, ये matter नहीं करता कि कौन कितना पैसा बनाएगा, लेकिन ये है कि how to make money, जब हर इनसान पैसे की पिछे कहीं कहीं परि तरीका है, दोस्तों पैसा बनाने का एक ही तरीका मेजर हमारे आपके पास में है, वो क्या है पता, employment, एक जॉब करना, और जैसे दोस्तों हम जॉब की बात करते हैं, तो जॉब में अपज़रा ध्यान देना, एक पिरामीड बनता है, एक पिरामीड बनता है, त्रिभूज बनता है, बिसक्री होता क्या है, आप रहा ध्यान देना, आप मालीजे किसी कम्णी के CEO है, तो CEO तो कम्णी में एक ही होगा, तो CEO एक होगा, और वो क्या करें कुछ डैक्टर को अपवाइंड करेगा, यानि ओनर एक कुछ डैक्टर की संख्या more than CEO होगा, CEO एक तो डैक्टर चार-पांच-छे-दस-बीस हो सकते हैं तो अब देखना ऊपर का खाना इसलिए थोड़ा सवा छोटा और नीचे वाला बढ़ा क्यों है कि डियक्टर की संख्या ज्यादा है नो डियक्टर लून क्या किया हर स्टेट लेबल में एक हैड करते हैं फॉर जांपल उसको आप डि श्लिए ख्यार में कोई और है दली में कर दाब करते हैं यह ज्यादा होते है डिरेक्टर से बड़ा खाना हो जाता है कि इसका वी स्टेट लोग वहली क्या करेंग़ के या उसता प्रेसिडेंड बनाएंगे इस तरीके से लेके फिर कई सारे पोस्ट होंगे जो हजारों के तादात में होंगे जितने सहर उतनेे पोस्ट नाउ जब वो सहर की बात करूँ तो हर सहर में एरिया फे दिइड़ाइड हो जाती है हुष ct वाले क्या करएंगे पिर एरिया को फिर से डिस्टिबूट करते हैं जैसे जामपल दूं एक मेडिकल रिप्रेजेंटेट्टव तो एम आर कई सारे होंगे और हर एमर का एरिया बटा होता है फिर नोंके मैनेजर होंगे से इस तरीके से स्टेज बाइच्च जॉब भढ़ती जाती है आप जैंगे संख्या बढ़ती जाएगी उनको कमांड करने वालों कि जितने नीचे आएंगे दोस्तों ती संख्या बढ़ती जाती है इसी वज़द से हर जौब के अंदर एक ट्रेंगल होता है जितना नीचे का पोस्ट वो ज्यादे होंगे और उपर को स्थ कम होगा और Reign, उपर के LINE, जिससे आपक burden कम होगी, तक कुछ आपके साथ में दोतों होगे down Line, जिससे आपक exhausted क्या होगी ज्यादा हो गी तेक ट्राइंडगेल बनता है अब आप जड़ा देखना कि इसी ट्राइंडगेल में कहीं कहीं आपके जॉप लगी की त्यारी करने के बाद या तो आप जौब कर भी रहे होंगे for example माली आप मैनेजर पोस्ट पे किसी कमणी में जौब कर रहे हो और आपको लगता है कि मुझे प्रमोशन लेके जाना है किस पे वीपी पोस्ट पे तो आप इमेजिन करना दोस्ट वीपी का पोस्ट सव होगा तो पांच हजार लोग कभी भी प्रमोशन सो पोस्ट पे नहीं ले सकते उपड़ से आधे तो campus selection आ जाते हैं तो उन campus selection होने को ऐसे friend जरा देखना कि कि कितने लोग वहाँ पे जाएंगे और यही मारा मारी यही जद्दो जहत पुरी live चली रहती है कुछ लोग समझदार निकलत को इंजिनियर बन गया कुछ एड़ोकेट बन गए लेकिन ध्यान देना दोस्तों यह भी एक प्रकार का employment है और इस employment को दोस्तों बोलते हैं self employment self employment दोस्तों क्या होता ध्यान से देखते हैं कंपणी एक होगी जैसे मालोब पारले जी कंपणी है अब पारले जी ने बिजनस शुरू किया उसने पूरे स्टेट में एक मेगा स्टॉकेश बनाए उन्हें इस्टेट वालों ने क्या किया स्टॉकेश बनाए वही सिटी में फिर सिटी वाले क्या करेंगे फिर हर एरिया में होलसेलर बनाएंगे और धेर सारी डिटेलर हो गए उन्हीं में से एक डिटेलर आप थे या उन्हीं में से एक होलसेलर आप थे पारले जी के दोस्तों अगें डिस इस बिजनस यह किसी प्रकार का बिजनस नहीं है स्वरी य जैसे केसमें दोस्तों बिजनस क्या है, फ्रेंड्स बिजनस उसे बोलते हैं कि आप काम करो चाहे न करो फिर भी पैसे आएं, आप 4-4-6 मिने साल-2 साल घूम के आओ कहीं से दूसे कंट्री तब भी पैसे वैसे ही आते रहें तो बिजनस है, काम बंद, पैसा बंद तो जॉब है, आप चाहे जॉब अपने ले करिए, चाहे आप जॉब दूसरे के लिए, डॉक्टर क्लीनिक खोलेगा पैसा आएगा, एड्वोकेट जब कोट में जाएगा तो पैसा आएगा, वैसे आप नौकरी पे जाओगे तो पैसा आएगा, that's why इसको मोलते है, self-employment या employment बद दो प्रकार की जॉब ही जॉब है, काम करने पे ही पैसे आने वाले है, ध्यान देना, देने दोस्तों बिजनस किसको बोलते है, जरा ध्यान देना, बिजनस दोस्तों एक अलग ही तरीके के बिजनस है, जैसे बिजनस कौन करता है ध्यान से हम देखते हैं, आप देखिए आदान बाटा को थाना एक ऐसा ब्यक्ति जो बहुत ही शांदार जूतिय बना रहा था उसके जूतों को लोग लाइन लगा के खड़ीद रहे थे क्योंकि बहुत शांदार थे यानी कि एक भीड खतमने चार लोग पीछे लगे वे हैं, एक बार ठका, फाइनली ठकते ठकते कोई कितना गंडे दोस्ट दुकान खोलेगा, एक सौटेन टाइम के बात में बाटा वाले हैं किया कि दुकान खोलना बंद किया तो लोगों ने गालियां बखनी शुरू कर दी, देखो कितना घमंडी हो गया है, हम लोग ल वीड़ होने को वे से दुकान बंद कर दिया करता था, तो कि एक आदमी कितना दुकान खोलेगा? उसकी ब्रें में दोस्तों एक आइडिया आया, उसने क्या किया? अपने दोस्त को अपने दुकान के एक सेंचाइजी दी, और अपने दुकान पे बोर लगा दिया, कि आज क तुर देख सकते हैं उसमान राहूल राजीव राम जयन जय धेर सारी जनसी बाती माननो बाटा ने पूरे हिंदुस्तान में 10,000 जनसी दोस्तों बाती और 10,000 जनसी जिस्ट गंटे खुलती है तो दोस्तों एक दिन में काम होता है बाटा के लिए 1 लाग गंटे आप इमेजिन 8 गंटे एक family अपके पडोस में है जहाँ परडोस में जहाँ बाप और बेटे दो लोग JOB करते हैं 16 गंटे अथ-ाथ दो लोग करते हैं 16 गंटे एक दूसरी पडोसी आपके है जोहाँ पर 8 गंटे बेटा आप गंटे मा काम कर रही है और आठ घंटे, फादर भी काम कर रहे हैं, 24 घंटे, और एक जिना दोस्त, आप उसी प्रड़ोस में काम करते हैं, 8 घंटे ज़रा situation समझेए, पैसा किसका जादा हैगा? जो ज़ादा काम करता है अब एक दिन में 24 घंटे किसी लिए काम होगा है जितना देर आप समय को बेचेंगे उतने देर आपको पैसा मिलेगा आपको दोस्तों ध्यानना लाइफ में कुछ भी चीज फ्री में कभी नहीं मिलती आप जब किसी को time देते हो तब आपको कभी girlfriend या बाफ्रेंड बनती है आप जब समय देते हो तो ही आप कुछ पढ़ाई करते हो आप जब समय बेशते हो तो ही समय का पैसा मिलता है जब तक आप कुछ देते नहीं दोस्त तब तक ये समाज से आप कुछ बतले में मिलता नहीं यानि आप समय कितने दिर बेशते हो आठ घंटे आपके family के लिए तो 8 घंडेक पैसा सोला गंडे तो सोला गंडे की पैसा, ना वो बाटा के लिए एक लाग घंडे तो एक लाग घंडे की पैसा बाटा के लिए दोस्तों तीन मुख़् चीजें एक सफल आदमी के पास पाई जाती है, टाइम, मनी और सिक्योरिटी समय इतना कि जो चाहे वो घुमें, विजय मालिया, पान साल से देश से फरार है, उसका किंग फिसर का वाइन और किंग फिसर का पानी वैसे ही सिल हो रहा है यह extreme example है, कि वो नहीं है, उस समय उसके पास proper है, पान साल से बाहर, पैसा उनके पास है, क्योंकि पान साल से बाहर, उसके बाजूद उनके पास दोस्तों security है, क्यों रहे चाहे न रहे, उनको पैसा जाता है, जबकि हम यहानी पढ़ गए दोस्तों, हमारी परिवार आजाए यह ऐसे case में, जब तक मैं हूँ, तब तक पैसा आएगा, मैं खतम, पैसा खतम, प्योर example यह बहुत ही शांदार example था, कि आपको जब तक time money security तीनों एक साथ दोस्तों नहीं मिलती, आप अपने आपको secure नहीं बोलते, you are not secure, हमेशा अपने दिमाग में यह बात रखना, you are not secure तो time money security ता check करना कि आपके पास है, आप job वाले हैं, नहीं है, तो how it is possible कि आप कभी life में यह तीनों चीज़े एक साथ पापाएंगे, क्यों, दोस्तों यह time और money ने एक दूस्मन होता है, आप जब student थे, आपके पास में time था, बड़ आपके पास पैसा नहीं था, जैसे पढ़ाई लिखाई शुरू की, यानि यह job में आए, आपके पास में पैसे आ गए, तो by default क्या खतम होगे आपके पास में time, दोनों एक साथ आया कब, और कभी आप ही नहीं सकता, जो आप काम करें, यह आप भी जानते हैं, तो फिर क्या करें ऐसे case में, तो क्यों ना हम भी फ्रेंचाईजी बाटे, लेकिन फ्रेंचाईजी आप बाट नहीं सकते हैं, लेकिन एक बात है, जो पीछे दोस्तों example हुआ, इस example से एक बात तो clear है, कि बिना फ्रेंचाईजी बाटे आप रिच नहीं हो सकते, यह जांब देता हूँ, 21 सदी में जो बाटा का game था ना, फ् पास किसी न किसी कमनी के फ्रेंचाईजी आएजेंसी से ही पहुची है, वो company आपको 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 नहीं दी है, जो ध्यान देना, दोस्तों कुछ लोगों को यह game समझ में आ गया, यह जो दस जार जेंसी बटी हुई थी, इस दस जार जेंसी में दोस्तों एक का नाम था र आपको खबर लगी, उसने बोला, खबरदार राजू, तुम यह एजेंसी नहीं बाट सकते, क्योंकि एजेंसी बाटने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ मेरे पास है, और किसी एक पास नहीं है, यानि बाटा क्या बोलता है, कि मेरी एजेंसी मैं बाटूँगा राजू, तु एसा टर्मस्न कंडिशन ट्रेडिसमर मार्केटि में लोगों नों लगा रखा है, लेकिन ये बात राजू को मालूम थी, कि मैं बाटा के जेंसी ले लूँगा और बेचूँगा भी दिनबर 10 घंटे, साथ में टाइम निकाल के फ्रेंच आइजी भी बाटूँगा, लेकिन दोस्तों राजू बोलता है, राजू तुम बाट ही नहीं सकते, दिक्कत ही है कि अधिकार हम लोग सो छीना गया, लेकिन दोस्तों 21 सदी में कुछ कंपणियों ने यही राइट को फ्री कर दिया, ओपन कर दिया, कि यदि राजू की छमता है, दोस्तों ते एजंसी क्यों न ध्यान दिजिए, अब 1000 गंटे यह दि राजू के लिए दोस्तों काम हो रहा है, तो राजू के पास भी टाइम है, मनी है, सेक्योटी है, कंपेर टू बाटा कम है, लेकिन कंपेर टू आप जो 24 गंटे वाले है, 8 गंटे वाले, उनसे कही गुना ज्यादा है, अब ध्यान द दोस्तों, यह जिसे 10 गंटे खुलती है बाटा की, तो 10 दहां में 100 यानि एक दिन में 100 गंटे काम होते है बाटा के लिए, आज बाटा के पास भी दोस्तों, टाइम है, मनी है, सेक्योर्टी है, जो आपके पास नहीं है, जो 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 कहीं, अपने ही 8 गंटे के टाइम में बीजी हैं दोस्तों ध्यान देना यह जो बाटा वुला सिस्टम है बाटा का टाटा का अपानी का इस बिज्जार के दोस्तों हम बोलते हैं SLM सिंगल लेबल मार्केटिंग सिंगल लेबल मार्केटिंग मतलब जहां पे मार्केटिंग करने का अधिकार सिर्फ पर सिर्फ बाटा के पास है बाटा ने एजेंसी वड़ा राहूल को बाटा ने उसमान को बाटा ने प्रनाय को बाटा ने साक्षी को बाठाने Swati को, बाठाने Priya को, बाठाने Shiva को, लेकिन ध्यान देना फ्रेंचायजी को बाठा, सिर्फ रर्वर सिर्फ को बाठा है बाठा इसलिए सिंगल लेबल क्यों बोलते हैं? लेबल you know very well सिंगल मतलब एक सिंगल परसन के पास में अधिकार होता है फ्रेंचाईजी का बाटने का इसलिए सिस्टम को दोस्तों बोलते हैं सिंगल लेबल मार्केटिंग दोस्तों पिछले सदियों से साइकडों सालों से यही सिस्टम आ रहा है इसी सिस्टम को दोस्तों दो और नामों से आप जानते हैं एक को बोलते हैं एजेंसी सिस्टम और एक को बोलते हैं क्या फ्रेंच आईजी सिस्टम दूस्तों दुनिया के जितना टेडिसनल व्योस आए है सोनी से लेके एपल से लेकर आपके घर के टीबी से ज़डु से पोछे से जो भी आपके घर में समान है हाथ में वो सब कुछ दूस दोस ओ अजिसा के माध्धम से आप एफ्रेंचियई जी के माध्धम से आई ध्यान देना यही काम वो करते हैं टाटा बाटा अमबानी और यही काम हमसे हग छीना गया आज आपने सुना होगा कि गरीब और गरीब होता जा रहा है अमीर और अमीर होता जा रहा है ऐसा क्यों? दोस्तों सिर्फ एक वज़ा से क्योंकि गरीब के पास वो अधिकार अमीर लोग रिच लोग देते ही नहीं है जिससे अमीर बना जाता है वो लोग जानते थे कि वो लोग दुकान खोलके फ्रेंचाईजी बाटे फ्रेंचाईजी बाटे फ्रेंचाईजी बाटे फ्रेंचाईजी बाटे हैं और जब हमने उनका फ्रेंचाईजी बाटने का प्रयास किया तो हमने उन्होंने साप मना कर दिया कि मेरी फ्रेंचाईजी कुछ कमपनियों ने किस्वी सदी में इस बैरियर को तोड़ा कि यह तो मोनुपोली हो गई यार कि जो रिच है में साथ रिच रहेगा गरी बिचारा कभी एजनसी बाटी नहीं सकता क्योंकि उसके लिए पैसा चीए पैसा तो नहीं हमारे पास में इसलिए तो हम जॉब करते ह हैं नतीजा कुछ कमपनियोंने अधिकार दिया कि नहीं यदी छमता है राजिएउ ये बातने कि दराजियू को बाटने दो छमता है या एदी राहुर की अजिंसिय को बाटने को बातने ही जंबता है इन में सब सौ argued को को और के अगो को बाट सकते हैं दोस्तों इसी विजेस को दोस्तों। मोलते है MLM MLM Multi Label ông market-ink दोन ध्यान देना SLM में और MLM में क्या अंतर है सिर्फ एक शब्द कंतर है single और multi और single मतलब एक आदमी multi यानि more than one आदमी यही तो होता है इसका मतलब तो जो काम टाटा बाटा कर रहे थे वही काम MLM में आपको right मिल जाता है कि आप चाहो तो आप भी कर सको ध्यान देना आप चाहो तो जोरी ने क्या आप करो एक example दूँ आपने एक network marketing कंपनी का franchise ले MLM में right क्योंकि MLM कोई basically दो और नामों से जाना जाता है दोस्तों direct selling और network marketing तो कभी आपके सामने तीन word दी आये हो यह तीन line आये हो MLM multi level marketing या diet selling या network marketing दोस्तों इसका उनलब एक ही होता है कि कोई भी ऐसी company या system होगा जहां पे आप चाहो तो उसकी agency ले भी सकते हो बेचो घर में बैटके या आप चाहो तो उसकी agency multiple लोगों को बाढ़ सकते हो यही freedom देती है बस तो मैं repeat करूंगा यह बाटा ठाटा अंबानी और हमारे काम में दोस्तों अंतर क्या है कुछ भी अंतर नहीं है जो काम वो कर रहे थे वही काम हम कर रहे हैं वो भी agency franchise बाढ़ते हैं हम भी agency franchise बाढ़ने का अधिकार मिल जाता हमें MLM के अंदर आके बस अंतर इतना दोस्तों कि वो लोग लाखो अर्बो खर्बो पैर लगा के वो करते हैं और हमें बिना लगाए करना है एक बात हमेशा ध्यान देना अर्बो खर्बो आप इती बिजनस में जाते हो तो पैसा लगाओगे फिर भी agency ही बाटोगे और इस बिजनस दोस्तों पैसा नहीं लगाना बस agency बाटनी आपका मेहनत जाना है वहां मेहनत पैसा दोनों जाता है यहां से मेहनत जाता है तो क्यों नहीं इसको ट्राइग मारके छे मिने साल वर आपको करके देखना चाहिए कौन सा आप 10-15 गंटे काम कर रहे हो आठ गंटे 10 गंटे के जौब भी तो कर रहे हो यार तो अपने लाइप में लाओ यानि system simple simple यह बोलता है यही काम बाटा टाटा करे तो अच्छा और हम करें दोस्तों तो भूरा कैसा होगा जरा सोचना है इस बात को यहां तक कि यहां ध्यान देना इसलिए जो feature बोलता है आंकरा एक मात सिंबल यही बोलता है कि आपको दोस्ते दी बड़ा पैसा बनाना है तो सिर्फ और सिर्फ एक तरीका है वो क्या है दोस्तों franchisee बाटो agency बाटो franchisee बाटो agency बाटो dad's it कोई दूसरा तरीका है ही नहीं करणा दूसों इसको बताने से पहले मैं आप से सवाल पूछूँँगा कि जब भी व्यक्ति पैदा होता है ध्यान देना पैदा होने के बाद हर व्यक्ति पैसा कमाने के बाद स्य defenses marble करते हैं फार्थ dag आकरता है तो कांप पूरे लाइफ में हर व्यक्ति करते क्या करता है निवेस यानि investment करता है मैं repeat करूंगा पूरे इंटायर life में हर ब्यक्ति सिर्फ और सिर्फ दोस्तों दो ही काम करता है या investment या खर्चे नव मेरा सवाल यह था कि सबसे ज्यादा आप क्या खर्चे हैं खर्चा या investment दोस्तों आपका जवाब क्या आएगा खर्चा now question is that कि आपको जो पैसे आते हैं यानि पैसे बढ़ के कैसे आता है खर्चे करने से कि investment करने से आप क्या बोलोगे investment करने से यानि यह मानते हो कि investment करने से ही पैसा multiply होके आता है और खर्च करने से हमेज़ आपका पैसा घड़ता है लाइट नौ क्वेस्टिन इस जब खर्च होने से घड़ता है तो मेरे सवाल है आप दिन भर ज्यादा क्या करते हो खर्ची यानि आपको ज्यादा पैसा आने के चांज तो जीरू है यहां दोस्तों मैं आपको एक आइडिया देता हूं य आपके खर्चे को मैं इन्वेस्टमेंट में कनवर्ड कर दूं तो बाइडिफॉल्ट आपके घर में पैसे आने शुरू हो जाएंगे तो ऐसे केस में अगला 15 मिनट ध्यान से समझने का प्रयाज करना क्योंकि मैं बहुत सारे डेटा दिखाने वाला हूं जो मेरा ओपें च आपके खर्चे को मैं इन्वेस्टमेंट में कनवर्ड कैसे करूंगा दोस्तो बहुत दीजी तरीका है पूरे इंटेर लाइफ में आपको सिर्फ और सिर्फ दोस्तो यहां पे तीन काम करने कितने काम सिर्फ और सिर्फ तीन काम यदि यह तीन काम आप कर पाएंगे दोस्तो यह तीन काम करना सीख गए तो ह्यूज पैसा है यूज पैसा है नहीं तो वेकार है तो में तीन काम में हैं जो पहला काम थे ना उसको आप चुर 75 आप आप को जो आप खर्चे करते हैं मेरे कहने पर अगले एक साल के लिए उसका ब्रांड आप चेंज कर दो आप क्या बोलोगे मैं क्यों करूं मैं बोलता हूं दोस्ते इसलिए करना है क्योंकि आप बच्पन से एक्सपेर्ट हो कैसे अप्सपेर्ट हो आप ढए यह फ्ट दうんग लिए है कि उनको डव साबुन बहुत पसंद है लेकिन तब तक आश्वरा ने तीसरा दे दिया लेकि चलाता है क्या खुछ लिए भाई सब हमारी बच्पन से हैविट है ब्रांड चेंज करने की अक्सर चेंज करते रहते हैं तो तीन में से सबसे पहला काम यह था आपको ब्रांड चेंज करना है अब आप क्या बोलोगे भाई सब चेंज तो कर लूँगा लेकिन सवाले मह मंगा तो नहीं दोगे सो उस मंगा नहीं दूँगा बाबा राम दो अब हिमालय हिंदुस्तान लिवर रेट में मिल्या तो चेंज करने तकलीफ नहीं कोई भी चेंज कर लेगा ना सब्सक्राइब क्यों सब सबसे पहला काम था वह क्या था ब्रांड चेंज करना है लिखा नहीं हूँ, अरे भाईया, ब्राण्ट चेंज करने के लिए पढ़ाई कहां से आगई, आप बोलते हो, मैं बहुत बीजी रहता हूँ, भाईसा, ब्राण्ट चेंज के लिए ब्यस्ता कहां से आगई, आप बिग बेजार जाके शौपिंग नहीं करते क्या, आप के हाँ shopping होती ही होती है तो brand change करने के लिए कोई excuse नहीं आपके पास ना आप ये बोल सकते हो कि मैं पढ़ू हूँ ना हिंदू हूँ ना मुसलिम हूँ सिख्ध हूँ ना उसाई हूँ ना आप ये बोल सकते हो कि भाईसा मेरे पास time नहीं होती आप कुछ भी आप पास बहाना नहीं है ये बोलने का कि मैं brand change नहीं कर सकता brand तो आप change दोस्त कर सकते हो तो तीन में से पहला काम काफी ही थी है आपने कर लिया जब brand change करोगे दोस्तों ते एक सवाल एक एक दिकत आती है कि जैसे आप brand change करोगे तो या तो आपको product पसंद आएगा या पसंद नहीं आएगा मैं repeat करूँगा या पसंद आएगा या पसंद नहीं आएगा दोस्तों मैं बोलता हूँ जो समान पसंद नहीं आए इसको इमारो गोली वो आपको यूज नहीं कर रहा, जो पसंद नहीं है उसको छोड़ जाओ, लेकिन मैं बोलता हूँ जो पसंद आए, उसको तो यूज करो कह रहा, तो बस दोस्तो जो पसंद आए, यहीं से शुरूता आपका दूसरा काम, जो पसंद आ जाए, बस उसके बारे में अच्छा किसी ने अपसा सलाह नहीं मांगी, आपने 20 लोग को फोन करें, अब भाई दंगल बहुत अच्छी फिल्म थी, मज़ा आ गया देखके, किसी ने पूछा था आपसे, नहीं, आपके मुहले में कोई बढ़ियां बारबर हो, नाई हो, आप 25 लोगों आप भेज चुके होगे, इसमें लैपटॉप हो, मुवाइल हो, कोई लोकेशन हो, किसी के साधी हो, इवन किसी घर में कोई लड़की हो, तो भी हम रिक्मेंट करते हैं कि वहाँ पर रिस्ता करो, लड़की बहुत सुसील, बहुत सुन्दर है, हमारी दोस्तों बचपन की हैबिट है, अच्छी चीज इसमें पढ़ाई लिखाई जोरत नहीं है, इसमें टाइमिंग दिकने जब इच्छाप कर सकते हैं, तो दूसरा बहान आप नहीं चलने वाला कि आप मुर्ख हो, पढ़े लिखे नहीं हो, टाइम नहीं हो, बहुत बीजी रते हो, क्योंकि आपके मुवाइल में 3-4,000 लोग को ने दी आपके कहने पे आपका ब्राण चेंज कर लिया, नि दुकान बदल लिया, तो दोस्तों आपको लगभद 10-15,000 महिने की पार्ट टाइम घर बैठे बैठे, इनका मानी स्टार्ट हो जाती है, कितने कमाल की बात है, सवाले कहां से आया, भाई साब अमिता बच्चन आते हैं, बोलते हैं, नौतन लगाओ, दिमाग ठंडा होगा, सभी जानते हैं, जूटा इंसान है, बिल्कुल नहीं लगाता, फिर भी आप लगाते हो, क्योंको इसी जूट बोलने का पैसा जाता है, उनकी बहु आती है, लक्स लगाओ, मेरे जैसे हो जाओगे, भाई साब बचपन से गिस्ते गिस्ते, देख लो, काले काला रागया, कभी गोरे ही नहीं हुआ, फिर भी हम क्या करते है, ब्रान को चेंदि करते हैं, लक्स लगाना शुरू करते हैं, कि उस बहु को पैसा जाता है, उनका बेटा कुछ और जूट बोलके बेचेगा, बहु कुछ और खुद अमिताब बचन कुछ और बेच रहे हैं, और हम लोग जानते वो जूटे हैं, तब भी हम उनको यूज करते हैं, क्योंकि उनको इसी जूट बोलने का पैसा जाता है, दोस्त, आपको तो सिर्फ सच बोलना यार, मैं करता हूँ, 200 प्रोड़क्ट हमारी कमनी में बाई इसका टेंसंट छोड़ दो, जो भी किसी अफनी का प्लान लेगे hoалось पास सब्सक्राइब पास कुछ और री अएक कर लेंगता ही 20-25 लोगों ने brand change किया दोस्तों जैसे आपने change किया था तो लगवक 10-15,000 महिने की income पार्ट टाइम शुरू जाती है और यही था हमारा दूसरा काम कितना easy काम है दोस्तों यह दोनों काम हो सकता है आपके पास actual में कोई excuse ही नहीं होगा ना बोलने का now work number 3 तीसरा सबसे कठिन काम है जो आज को लोग करने जब कतराते हैं और भागते हैं पताओ क्या है आपको जो समान पसंद आया उसका अपने दूसरों को यूज करा दिया जो दूसरों लोग यूज करने आपके कहने पे बस अब दोस्तों उनलों का support करना है आपको यही तीसर 25 लोग के भी घर में 10-15,000 का income करवाना है उसके लिए सपोर्ट करिए कैसे आएगा उनके घर में 10-15,000 की income कैसे आपको आई थी यदि आपने 20-25 लोग का दुकान चेंज करा है तो आपको पैसे 10-15,000 ठीक वैसे वो लोग भी यदि उनका support करो उनको बताओ जाके awareness फैलाओ उनको भी आगे 20-25 लोग को जोगान चेंज करा पाए तो उनके वो भी 10-15,000 मेहने की income आएगी और दोस जब उनको 10-15,000 मेहने की income आएगी तो उसी दिन आपको 2-5,000,000 मेहने की income भी आएगी क्यों? क्योंकि उनके द्वारा त्यार किये वे customer भी कहीने कहीने आपके agency के part है यही तो है दोस्तों network marketing आप ध्यान देना मैं इसको फिर से समझाओंगा आप जैसे आप conclusion क्या निकालता है यही है MLM ध्यान देना कैसे आप screen पर देखो एक बेक्ति यहां पर आता है यह बेक्ति तीन agency बाड़ता है एक दो तीन हम आपकी इस network marketing company की वो तीन में अपना दुक अब आपको यहां freedom agency बांट सकते हो बाटा टाटा यह freedom दोस्तों देते नहीं कि आप सकते हो बसे ही अंतब था नाओ उन तीन में आगे तीन तीन शे तीन नो और तीन यह मिला कि 12 यूजर हो गए यह बारे लोग दोस्तों कुछ भी खाएंगे पीएंगे आपको पैसा थे agency बाटी थी बाटा जैसे आप जो भी समझो 39 में से सिब 9 लोगों आगे काम किया नौने आगे 20 को लायोगा हो गएंगो 280 दोस्ती में से फिर 100 लोग बचे होंगे 100 लोग फिर आगे लायोंगे कितने लोग को प्रिमार लोग 10 लोग को हो गये कितने 200-2000 लोग ऐसे करते करते दोस्तों 19 महीने में लगब असी हजार एक्टिव लोग आज मेरे साथ कनेक्टेण है पूरे हिंदुस्तान में जा सोचना 80,000 लोग अपने घर में कुछ भी खाते हैं तो मुझे पैसा आता है वही जो बाटा टाटा कर रहा था आज वो 80,000 लोग सिर्फ एक घंटे में रिपीड करूँगा 80,000 लोग सिर्फ एक घंटे पर ड़े इस बिजनेस के बारे में किसी को समझाएं तो दोस्त आज मेरे को आएगा कमन सा सवाल है जिसके लिए ज्यादा काम होता है दोस्तों पैसा वही ज्यादा बनाएगा कॉमन सा कॉमन सा कालकुलेशन सिंपल मैथमेटिकल कालकुलेशन दोस्त अब इसमें कौन सा रॉकेट साइंस कौन से मैंने आपको उल्लू बनाया जो टाटा बाटा करे वही वो कर रहे थे अच्छा वही हम आपको पर्मिसन मिल गया तो हम उसे भागते हैं यह बोलके कि बेकार काम है दोस्तों आप ध्यान देना नहीं कर सकते आज मैं सेवेंड डिजिट से उपर इंकम में हूं लगबग दो टू प्लस की बात करूं तो आज मेरे टीम में दस चा जी मैं करता है अब भलो जी बोलती पता है साबून टूथ पेश्च खतम हो गया नया लाना है हम के पाटि दो बोलती पाटि क्यों चाहिए मैं बोलता हूं इसलिए चाहिए कि मेरे घर में दोस्त अपर टूथ बेस नहीं खतम हुआ ओगा ऐसे मैं से कम सकम 30-40-30-100 हजार घ रहेगा क्यों वही distribution system हम create कर रहे हैं जो वो करते थे आपको कोई fraud नहीं huge share support मैं repeat करूंगा huge share support यही तो है business now question is that कि authenticity क्या है इसका जड़ा देखते हैं पुरी world marketer data दोस्तों आपके इसमें चल रहा होगा पुरे दुनिया के अंदर में आप देख सकते हैं सबसे ज्यादा काम अमेरिका में हो रहा है नंबर दो पे चाइना थी अभी 2018 ग्लोबल डेटा देखे दोस्तों चाइना और अमेरिका दोनों 18 18 परहंट बराबरी पे चल रहे हैं आप इमेजिन करना हमें दुनिया का महा सकती बनना इंडिया को राइट महा सकती कैसे बनोगे यार जब महा पावर की जैसे काम भी तो करो आपको चाइना से मुकाबला करना तो चाइना का ज्यालर जनाना बंद कर देंगे चाइना के समान का बहिसकार करके आप कभी जिंदगी म इंडिया का 47 पर आती में व्लड में अमें तीन पर मार्म मर्णा पूलย करते हो यूपी से भी छोटा है दोस्त कौन अमेरिका पूरा और नंबर वन पर काविज है आपको नेटवर्क मार्केटिंग का आँगणा दिखा रहा हूँ आपको लगता मैं करूं या ना करूं आप देखना दो हजार नौ में 117 बिलियन का कारोबार था और 2017 आता थे 189 बिलियन का कारोबार हो गया और अभी भी आपको डाउट है कि में इस इंडस्ट्री में आऊं की नाऊं ताज्यूप की बात है आप देखना यदि नेटवर्क मार्केटिंग सेल्स बाई प्रोड की बात किया वेल्नेस का सेलर लबक 30% 33% उसके बाद आता है सर्विसेज का और हो में जो प्रोड से उन चीजों का और आप अभी डाउट है कि नेटवर्क मार्केटिंग करूं ना करूं पूरी वर्ल्ल के दोस्तों आंक्रा देखना कि कंपनीज ने कितना प्रोफिट सेयर किया 189 बिलि डॉलर पर डे का एवरेज है इतना हुट हम लोगों को पास पैसा आ रहा है और अभी भी आप जॉब में बीजयों लगता कि नहीं नहीं मैं तो जूब में हूँ खोसु संतूष्ट हो इससे ज्यादा मुझे कुछ नीचीए ताज्यूब हुतिये सोचके यह आकड़े हैं अब ध्यान देना 2017 में नेटवर्क मार्केटिंग सेल्स बाई रीजन की बात किया जाए तो अब देख सकते हैं कि चाइना के वाद से बहुत बड़े मर्जिन लेके आगे हैं उसके बाद आप देखिए कौन है दोस्तों योरोप नॉर्थ अमेरिका साओध अमेरिका अमेरि नहीं टॉप पे थी कहीं चैना टॉप पे हैं आप कहां बिलॉंग करते हो ज्यान देना मैं रिपीट करूंगा फिर से यदि 2017 का सेल्स बाई पर डिस्टीबूटर देखा जाए कि हाइस सेल किस कंट्री ने पर डिस्टीबूटर किया तब जर्मनी में लगए 18,890 डालर पर ज्वाइन पर नेटवर्कर सेल हुई है आप देख सकते कितना यूज डाटा है इंडिया डाटा दो तो 189 रुपए का सिर्फ यानि कि लोग ज्वाइन तो कर जाते हैं बर उनके खुद के पास में सेल्स का डेटा नहीं है कंजूमर्स नहीं है एक 188 रुपए उनली ध्यान देना आप देखा चाहिए 2017 में सेल्स पर डिस्ट्रिबूटर लोवेस्ट में तब आप दे सकते हैं इंडोनेसिया मात्र पचासी पर बैठा हुआ है आप इमेजिन करना कि इंडिया के बात करो दोस्तों तो आप लोग इस विजनस में नहीं हो तब भी भारत में 2015 में 750 क्रोंड और 2018 में 1300 क्रोंड को बिजनस हो चुका है और 2019 का डेटा कोरोना के चक्कर में लेट होगे आने वाला है आजागे 2-4-4 मीने होए और अभी भी आपको डाउट है कि मैं इस फिल्ड में आऊं या नाऊं दोस्ते एक बात ध्यान देना इंडि जून 2016 का इंडियन एक्स्प्रेस फिक्की का रिपोर्ट आता है फिक्की को नहीं बीजट का पास करने में भी सपोर्ट करती है इंडिया का राइट फिक्की यह बोलती है डेटा के अधार पे बारत में 64500 क्रोंड का का रोबार नेट्वक मार्केडिंग का होने वाला है 2020 त अगले 5 सालों में जब यह बिजनस 55,000 क्रोड का होगा दोस्तों पैसा कौन बनाएगा जरा सोचना दोस्तों पैसा वो बनाएगा जो लोग आज से इस बिजनस में क्नेक्टेड हों क्योंकि यह शुरुबात हो रही है आप ध्यान देना करनाट का इस्टेर ओपन इनवर्स्टी दोस्तों एक जित ध्यान देना कि आज मैं आपसे सवाल पूछू है कि आपके घर में कोई लड़की हो कोई लड़का हो जो ग्रेजिविशन करने वाला हो या जो जो केसन हमारी देने की छमता नहीं है अलोवर में बजा कोन एंसे बीटेक यही बचे बिलीब करो यह एंसे बीटेक एंबीए वाले आज मारे मारे गुमरे दोस्तों नौकरी नहीं मिलती मैं इसले बोलाओं कि मेरी अपनी साफ्ट्वेर कंपनी थी दिल्ली में और मैंने द अब फ्यूजर दोस्तों रोबोट्स का है अपने बच्चों को रोबोटिक्स का कोई कोर्स करा ओ फ्यूच अब्राइट है सैटलाइट्स आने लवा हर चीज सेटलाइट पर चला सैटलाइट कोर्स कराओ और इलेक्ट्रोनिस कभी मरने वाली नहीं है उसमें ले जाओ कोई डेटा लेके आती है कोई प्लानिंग करती है तो कल के लिए प्लान नहीं करती है जब एक रोड़ पास होता है दोस्त तो वहां पर आबादी आज कितनी हो सकती है जनगरणा के अधार पे और 20 साल बाद कितनी हो सकती है उतना जगा पहले से कवर कर लिया जाता है आप देखोंगो जब अतिक्रमन हटाया जाता है आपके शहर में से तो रियल में जमीन गवर्मेंट ने पहले सपास कर रखा था कि जब आबादी बढ़ेगी तो कैसे में इसको कंट्रोल करूंगा लेगिन जवर्जस्ती हम जैसे लोग कपजा करके वहां बैठे होते हैं मैं यह क्यों बोलों कि गौर्णमेंट जब प्लानिंग करती दोस्तों आज का नहीं करती अब देखना करनाटका इस्टेट ओपन इनवर्श्टी 2014 से नेटवर्क मार्केटिंग उपर एक एंब एक कोर्स चला रहा है डारेक्ट नेटवर्क मार्केटिंग अब क्या लगता ह देख सकते हैं यह जो कटिंग है यह एक साइट से मैंने खुद लिया था और देख सकते हैं कि डेली इनवर्श्टी का लोगो बना हुआ है पीछे वाटर मार्क होगा डेली इनवर्श्टी नेटवर्क मार्केटिंग पर पढ़ाई लेके आ गई और यदि अभी भी आपको डाउट है कि इस बिजनस में जाऊं की न जाऊं सही है की फ्राड है तो भाईया धन्य हो महान है आप लोग फक्र होता आपको सूच के उपर में कि या तो देली इनवर्श्टी समझदार हो या आप समझदार हो आज इस देली इनवर्श्टी कोर्स लेके आ चुकी है और अ आज एजुकेशन दिया जा रहा है और अभी आपको डाउट है दोस्ते एक जिद्यान देना आठमी क्लास तक में प्लानिंग चल रही कि नेट्वर्ट मार्केटिंग को एक सब्जेक्ट करूप में डाला जाए कि जब बच्चे मैं रिपीट करूंगा जब बच्चे आठम क्लास पार करें तो उनको साइंस में आर्ट में किसमें कॉमर्स में नहीं उनको यह मालूम होना चाहिए कि यस नेट्वर्ट मार्केटिंग फ्यूचर है करियर है और आपको अभी भी राउडर की फिल्में आऊं कि नाऊं दोस्तों हमेशा जान देना 2016 के अंदर में गवर् से देखना मैं जरा से एक वेबसाइट खोल के फिर आपको सेयर करूंगा आप कुछ मत करो आप सिर्फ गूगल पर जाके दोस्तों से एक सब्द डालो क्या डालोगे आप डारेक्ट सेलिंग डारेक्ट सेलिंग कंपनीज इन इंडिया आप जोस्तों जैसे डालोगे ना यहां consumerhelpline.gov एक website आता है यहां पर देखिए मैं क्लिक करूंगा government of India के जियो भी यानि दोस्तों government की website है यहां पर कितनी कंपनियां दोस्तों अब तक license मिल चुका यह license तो नहीं बोलूंगा जिन्नों documentation complete किये हैं और साथ में दोस्तों यहां पर डेटा आता है कि किसी कंपनी पर फाइर वगरा है तो वह भी आपको यहीं दिख जाएगी राइट यहां पर यहां पर इस website को थोड़ा समय बैक करूं राइट बैक करूं आप देखिएगा यहां पर मैं सिब डेटा प्यश्पी को खतम करता हूं एंटर तब देख सकते हैं यहां पर प्रोसीड यहां द को यहां मिल जाएगा और अभी आप इन पड़े लिखे लोगों को यह डाउट है कि नेट्वर्क मार्केटिंग करूं या ना करूं जिनून है कि नहीं है दोस्तों यह आप तबाही आप यह जो कर रहा हो ना कि आप यह अपने से मजाक नहीं कर रहे हो एक लिए दोस्तों पड़ाई सुरू जाती है और अभी आप चतुर चलांक बैठों कि नेटों मार्केटिंग बेकार है फाल तो मुझे नहीं करना चाहिए ताज्यूब की बात है दोस्तों हमेशा ध्यान देना हमारे माँ बाप के पास कोई अपरचुन्टी ज्यादा नहीं थी एक रियल इस् जी को बुजूर्ग थे बहुत दिन से नहीं आये थे ना घर के आसपास के एरिया में कोई मौल बन गया कोई शॉपिंग कॉम्डेक बन गई आप बोलतों पापा को ज्यादा नहीं बच डेड़ साल पहले बना है उनके मुह से दोस्तों एक आवाज निकलती बताओ पहले य स्थाने की जंगल में कलमंगल होने वाली है दोस्तों उनके पास विजन नहीं थी वाट अबाउट यू जब आपका कल बच्चा यह पुछेगा कि बपाई बहुता हो 2018 में 2016 में गवर्मेंट आफ इंडिया गाइड लेकर एक कानून लेकर आई 2018 में डेली इंवर्स्टी कोर्ष लेकर आई 2014 में इंब्या कोर्ष सुरू हो गया 2020 में आपके अखलेस नाम के सक्सका वीडियो मिला यूट्यूब कूपर में आपने लाइप टेलिकास देखा फिर भी आपने इस्टार्ट क्यों नहीं किया दोस्तरा सोचना आप क्या अज मेरे बच्चों को जो लगजरी लाइप है दोस्तना वो लगजरी कार से गुमते हैं जो चाहते हैं तुनंत मिलता है कितने में सब 19 महीने में यह पाउर है नेटवग मार्केटिंग की क्योंकि यहां पर हम टाइम बेचते नहीं दोस्त हम टाइम खरीगते हैं हमेशा ध बात बोलके आप दोस्तों आज सेशन को खतम करूंगा कि नेटवर्क मार्केटिंग ज्यान देना आप गौर्रमेंट ने हाथ डाल दिया है और जिस चीज में दोस्तों गौर्रमेंट हाथ डाल देती है उस चीज से अपने आपको बचा नहीं सकते मैं हमेशा एक जंबल दे दिन क्या होता है कि इगनारा उनका चलता है कैमपेइन दो बूंद जिंदगी के अब उनको यह पता है कि किस घर में कितने बच्चे हैं उन बच्चों के साफ से दोस्तों लोग क्या करते हैं घर में पहुंचेंगे हाथ देखेंगे और दो बूंद जिंदग के टपका दें हाट बजार में चलाओ कहीं भी आप चले जाओ मैं रिपीट करूंगा दोस्तों कहीं भी चले जाओ आप देखना हर जगह पता नहीं कहाँ दोस्तों प्रगड हो जाते हैं और प्रगड होते ही क्या बात करेंगे आपसे दो वो जिन्दगी के फिला देंगे। ज़रा इमेजिन करना आप अपने बच्चों को पल्स पूलियस नहीं बचा पाते और वो गवर्मेंट यदि चाहा गई कि आपको नेटवर्क मार्केटिंग करना दोस्त आपको लगता है कि आप बचा लोगे इंपॉसिबल है दोस्त आ में सा ध्यांदेना कंजूमल डिपार्टमेंट आरबियाई एंडिया के एंदर में आती है बैंकिंग की से भी लेसी cold कि रहाई remain तेका सेुख़ितिवर्मेण देवर्मेंट ऐंडिया के लिग से पांदोने ने ऐड के है तो वह कौन है कंजूमर डिपार्टमेंट है और डिपार्टमेंट क्या बोलती है जागो ग्राहक जागो दोस्तों अगले तीन साल चार साल के अंदर अंदर जहां यह हर स्टेट में कानून आ गई अभी तक 11-13 स्टेट में अब तक लागू हो चुकिए गाइडलाइन बाक और स्वारोजगार अपनाएगा मैं रेपीट करूँगे जिस दिन वो गरहक जागेगा जला सोचना किसके पास जाएगा जिस दिन एड़ाइट जागो गरहक जागो स्वारोजगार अपनाव डाय शेलिंग चुनो नेटवर्क मार्केटिंग चुनों उस दिन जब आपका पड़ोसी जागेगा दोस्तों किसके पास जाएगा जो पहले से इस फिल्ड में कुछ कर रहा हो यानि आपके पास मैं रिपीट करूंगा आपके पास डजन मैंटर कि कि आप सकसेज हो या नहीं हो उस दिन कई लोग ऐसे बड़े दिक्कत में होते हैं पांस साल तक मुझे पैसे नहीं आएगा और यह थोड़ी नहीं आएगा च्वाट की दो सब्सके चला च्याल में रिपीट कर रहा हूं फिर से जब वो परोसी जागेगा तो उसको मतलब नही भाखेकए लगा तो इस दिन आपको खोजएगा जब खोजएगा तो जीन किसमा चंकेगी तो कोई फरक नहीं पड़ता कि आज सक्षल हो या नाई हो फरकषिव इस से पड़ता है क्या आप रीडी हो तब तक इंतजार करने को तब तक fight करने को तब तक सीखने को यदि yes तो welcome to our team आज दोस्तो network marketing सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए तो मैं आपसे repeat करूँगा बहुत स्वागत है किसी भी company में connect हो जाओ किसी भी company में जुड़ जाओ बस दोस्तों join करो कोई नेटवर्क marketing company because this is golden period now हम किसमें काम करते हैं कैसे करते हैं इसके अरह हम दोस्तों आज हम बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे किसी और दिन कल के 3 बज़े के meeting में तो thank you so much all of you बहुत अच्छा लगा आप लोग से मिलके आप लोग से बात करके तो thank you so much bye bye good night